Hi guys welcome back to Bhojpuri Chillies मैं हूं रुधीर। कैसे हैं आप लोग? गाइस आज हम लोग एक बहुत ही ज़्यादा स्पेशल वीडियो देखने वाले हैं। एक्चुअली ये इसके दो पार्ट में मैं इसका रिएक्शन करने वाली हूँ, ठीक है? संदीप महेश्वरी चैनल से है ये। तुम आप लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है कि संदीप महेश्वरी कौन है। He is a living legend right now. <laughs> मतलब अगर ये कहूँ मैं तो कुछ गलत नहीं होगा, क्योंकि उनके थॉट्स, उनके मोटिवेशन किसने नहीं सुने हैं यार। बहुत ही ज़्यादा माइंड ब्लोइंग सी मोटिवेशनल ये स्पीच देते हैं, और वो स्पीच सुन करना कुछ uh, मतलब अंदर से ऐसा फील होता है कि यार लाइफ हम सही जी रहे हैं कि गलत जी रहे हैं, कैसा होता है, मतलब सेल्फ डाउट तो आता है बट उसके सॉल्यूशन भी मिल जाते हैं हमें, है ना। तो ऐसी होती है मोटिवेशनल स्पीच इनकी। और इनके साथ हम आज देखने वाले हैं एक अनदर लिविंग लेजेंड को, खान सर को, ठीक है। Meet Khan sir episode 29, okay. तो खान सर का इंटरव्यू किया है संदीप जी ने, और let's start the video. इस वीडियो का रिएक्शन आपको दो पार्ट में मिलने वाला है, तो आज हम पार्ट वन देखेंगे, देन कल part two. Okay, so let's start the video.
आप में से कितने लोग हैं जो बहुत एक्साइटेड हैं आज के सेशन को लेकर के? हाँ, तो अब मैं जैसे ही आपको नाम बताऊंगा उनका, जो हमारे आज के गेस्ट हैं, तो आपका जो एक्साइटमेंट लेवल है वो और बढ़ जाएगा। ये बताने से पहले कि गेस्ट कौन है, मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं यूट्यूब के बारे में। यूट्यूब में क्या है कि पूरे वर्ल्ड की अगर बात करी जाए तो करोड़ों चैनल्स हैं जो अलग-अलग जॉनर्स में हैं, अलग-अलग कैटेगरीज में हैं।
हाँ,
उसमें से दो बड़ी कैटेगरीज हैं, मोटिवेशन और एजुकेशन। पूरे वर्ल्ड में जो वर्ल्ड का नंबर वन मोटिवेशन चैनल है वो मेरा है, और जो वर्ल्ड का नंबर वन एजुकेशन चैनल है किसी इंडिपेंडेंट क्रिएटर का, वो उनका है, जो कि हमारे गेस्ट हैं। उनके 17 मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। Please give an energetic and warm welcome to the one and only Khan sir. क्या हाल चाल जी, कैसे हैं आप?
वाओ, द लेजेंडरी मोमेंट। <laughs> मतलब दो लेजेंड एक साथ, एक साथ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मोमेंट हो गया ये सच्ची। <laughs>
इससे पहले कि ऑडियंस आपसे कुछ पूछे या इंटरैक्ट करे, मेरे माइंड में एक क्वेश्चन है आपके लिए।
जी।
जो बच्चे हैं वो आपके इतने दीवाने क्यों हैं, इतने पागल क्यों हैं आपके पीछे? मतलब मेरे कमेंट सेक्शन में भरा पड़ा था, खान सर कब आएंगे, खान सर कब आएंगे। मतलब ऐसा क्या जादू कर दिया आपने बच्चों के ऊपर?
ये सवाल हम आपसे भी पूछते हैं, हमारे पे भी इतना कमेंट आया, इतना।
मेरे तो ऑफ़िस में लोग चले आए कि सर कब जा रहे हैं?
अच्छा।
क्योंकि हम लोग का तो एग्जैक्ट है, वही पढ़ाना है।
हाँ।
तो देखिए, हम लोग का मेन है कि बच्चों को जो ज़रूरत रहती है कि अगर लड़का पढ़ने आ रहा है ना, उसके मन में कोई डाउट ना रह जाए। हम उसको कहते हैं कि हम तुम्हें पढ़ा रहे हैं, दम है तो भूल के दिखाओ, याद करके नहीं।
Wow, that's power of confidence यार।
प्लस आप जिस प्राइस पॉइंट पे पढ़ा रहे हैं, आई थिंक वो सबसे कम है, वो बहुत ही कम है।
सर ये जो फ़ीस का कल्चर है, ये हमारा इंडियन कल्चर नहीं है।
हाँ।
हमारा इंडियन कल्चर गुरु दक्षिणा है, उस हिसाब से वो सही है।
हम्म।
ऑक्सीजन जैसे ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, वैसे एजुकेशन ज़रूरी है।
हम्म।
कोई ये नहीं कह सकता है कि पैसे की वजह से वो खान सर के यहाँ से लौट गया।
क्या बात है। मैंने देखा कि आपका ये जो चैनल है कि ये पिछले तीन साल के अंदर अंदर ही ग्रो किया है।
हम्म। हमको जब चैनल शुरू हुआ तो ये एक दिन में हम चार पांच वीडियो बनाए। एक हमको कुछ आता आज भी नहीं आता इतना, तो हम देख के कैमरा वैमरा तो हम कंफ्यूज हो गए, बाप रे। तो हम एक ही दिन में वीडियो शूट किया, पढ़ाने वाला टॉपिक था। हमको उसके बाद कभी वीडियो नहीं, छः सात वीडियो एक ही बार शूट कर लिए। और एक जो थे जिनका कैमरा वगैरह था, मेरे पास कैमरे भी नहीं थे उस टाइम, और कैमरा पैंतीस हज़ार का था, तो छः महीना इसी में लग गया, जो पैंतीस हज़ार इसी में फंस जाएगा। <laughs> तो उनके कैमरे से शूट किए, उन्होंने कोई चार्ज लिया, उसके बाद हम छोड़ ही दिए। लॉकडाउन लगा तब हम कहें आप कैसे पढ़ाएंगे, वो तो एक दिन दो दिन करते करते अचानक लंबा हो गया। तब हमको लग, याद आया कि ओ हो मेरा एक चैनल भी है वहाँ पे। <laughs> तो उस समय उस पर लगभग तीस हज़ार सब्सक्राइबर हो चुके थे। तो जैसे लॉकडाउन लगा तो उस पर पढ़ाना चालू किया, और पता नहीं क्या लोगों को पढ़ाई में इतना इंटरेस्ट आ गया कि
आपका स्टाइल ऐसा है थोड़ा सा, आप I think पढ़ाई के साथ साथ में जो बीच बीच में आप थोड़ा बहुत छोड़ते रहते हैं ना, मतलब जो
मस्ती। वन लाइनर्स।
नहीं, ये बात ये बात हम देखिए, जब हम गुलाम थे ना तो अंग्रेजों ने एक चाल चला था कि भारत को हम फिजिकली गुलाम रखेंगे सौ दो सौ साल, मेंटली हजार साल कर देंगे।
मतलब जो एंटरटेनमेंट चलता रहता है। हाँ।
हम्म।
उन्होंने पढ़ाई का मॉडल चेंज कर दिया। उन्होंने ऐसा डिजाइन किया कि ये टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो पढ़ा के चला जाए। टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ खत्म नहीं हो जाती। पढ़ाना तो कोई भी पढ़ा सकता है, टीचर की इससे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उसे समझाना, वो समझा कि नहीं समझा। अगर लड़का आपके समझाने के बाद डाउट रह गया तो ये आपकी गलती है। लड़का हमसे पूछता है सर इतनी भीड़ है आपके पास, तो कहे सर डाउट कैसे पूछेंगे? हम कह रहे यार तुम्हारा डाउट बचेगा तब ना पूछेगा तुम डाउट यहाँ पे। <laughs>
कॉन्फिडेंस नेक्स्ट लेवल है आंसर का, मानना पड़ेगा। और शायद यही वजह है इनकी जो ग्रोथ है उसका। किसी ने शायद सपने में भी नहीं सोचा होगा कि पिछले दो साल के अंदर अंदर जो आपके चैनल की ग्रोथ हुई है, जैसे आप खुद ही बता रहे हैं कि लॉकडाउन के टाइम पे आपके तीस हजार के करीब सब्सक्राइबर्स थे, आज की डेट में सत्रह मिलियन है। और मेरा एक क्वेश्चन और है इससे पहले कि ऑडियंस में से आपसे कोई क्वेश्चन पूछे, कि कई बार आप ऐसे भी टॉपिक्स टच करते हैं जो थोड़े से कंट्रोवर्शियल हैं या थोड़े से सेंसिटिव हैं,
हम्म।
हम्म।
जिसके ऊपर बात करने की हिम्मत I think बहुत ही कम लोगों में है।
तो आपको कभी ये नहीं लगता है कि कहीं ज़्यादा तो नहीं हो रहा है, इसको थोड़ा रोक देते हैं, थोड़ा कम कर देते हैं, क्योंकि कोई लाइन ही नहीं है वैसे तो बोलने को, तो आप कुछ भी बोल दो, कितना भी बोल दो।
हाँ हुई है कंट्रोवर्सी बहुत बार।
तो
एक्चुअली बचपन से हमको फौज में जाना था और फौज वालों के लिए ये सब मायने नहीं रखता, उसको करना है मतलब करना है, तुम सामने कुछ भी रहो, डजेंट मैटर।
और मैंने YouTube पे देखा कुछ वीडियोस में कि आपका जो इंस्टीट्यूट है वहां पर आज से कुछ साल पहले कुछ बम गिरे थे,
हम्म। हाँ, कुछ गिरे थे, कुछ तो बहुत सॉलिड जगह गिरा था, फटा नहीं वो।
मतलब आपके आसपास।
हाँ, बम को भी पता है कि टीचर की इज्जत किया जाता है।
क्या बात है, क्या बात है।
That was my brain.
मैं समझ पा रहा हूं कि ये आपके अंदर जो एटीट्यूड है ये कहां से आ रहा है, क्योंकि आप बचपन से ही फौज में जाना चाहते थे, तो आप जंग के मैदान में ही खड़े हैं एक तरीके से। बस फर्क यह है कि आपके हाथ में कलम है, हथियार ना हो करके।
हथियार से एक आदमी की जान जा सकती है, कलम से
हाँ,
कलम से बहुत लोगों की।
बहुत ताकत होता है। शिक्षा एक ऐसा हथियार है ना, हर कुरीतियों से लड़ सकता है, हर तरह की समस्याओं से। और ये एक ऐसा हथियार है, मेटल डिटेक्टर में भी नहीं पकड़ाता है।
सही बात।
मेरा क्वेश्चन ये है कि अभी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस में पीटने का, पनिशमेंट का ये सिस्टम जो है ख़त्म हो गया है।
हाँ प्रणाम।
हम आपके वीडियो में देखे हैं सर कि आप एक बड़ा सा रोल रखे रहते हैं, है ना?
पुलिस वाला लाठी है वो, पुलिस वाला, हाँ,
अब पुलिस वाला लाठी है और स्टेज पे बुला के बच्चों को उसी से धुनाई शुरू कर देते हैं मस्त एकदम से, है ना? तो सर मतलब कि बच्चे मतलब कि डरते नहीं हैं आपसे और इस तरीके से कैसे कनेक्टेड हैं आपसे, है ना? और एक एक और क्वेश्चन सर, यूपीएससी का जो आप अपना बैच स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है, उसके बारे में बताइए सर, क्योंकि आ, मुझे मतलब उस चीज़ को करना है सर, ठीक है?
बहुत research करके बैठे हैं।
और संदीप सर को देख लिए, मेरा तो वैसे ही हो जाना है।
वैसे ही हो जाना है।
क्या हो जाना है,
मेरा
पूरा कंप्लीट करो,
I'll be an IAS officer next year because I have seen you, sir. My day is like complete, sir.
All the best, पूरा बोला करो।
Thank you so much, sir. Thank you.
हाँ हाँ।
Thank you.
देखिए, लड़कों को जहां तक पीटने की बात है, जब पढ़ाने की बात आएगी तो उसको हम पूरे बेहतरीन ढंग से पढ़ाएंगे, लेकिन जब सजा देने की बात आएगी ना तो वो भी बेहतरीन ढंग से होगा। ऐसा थोड़ी होगा कि बस एक ही चीज बेहतरीन ढंग से होगा। और डर का होना बहुत जरूरी है। ये डर भी अपने आप में एक मोटिवेशन है, क्योंकि जब आपके अंदर एक थोड़ा सा डर रहे ना, तो डर के भागिए मत।
हम्म।
एक ऐसा डर जिसको आप लगे कि नहीं नहीं थोड़ा सा और करने की जरूरत है, फिर तो ये हम इसको क्रॉस कर जाएंगे आप।
टीचर से डरना ज़रूरी है।
तो लड़कों के अंदर ये डर बनाना भी जरूरी रहता है। और रही बात यूपीएससी वाले की, जो आपने बोला, बहुत सारे लड़के वेट कर रहे हैं यूपीएससी की, क्योंकि दो ढाई लाख फीस सारे लोग एफोर्ड नहीं कर सकते। और हमारा वही रहता है, हम, हम तो ज़्यादातर हमारे स्टूडेंट देखेंगे तो किसी के रिक्शा वाला, सब्जी वाला, यही लोग, इनको तो ढाई लाख रुपया इनके पास पूरी संपत्ति नहीं होती है, फीस कहाँ से भरेंगे वहाँ पे, उसके बाद रहेंगे कहाँ से। तो ऑल ओवर इंडिया से, कश्मीर से कन्याकुमारी तक, गरीब से गरीब भी लड़का उसको पढ़ सकता है। यही कुछ हजार रुपये मंथली, बारह चौदह हजार साल का पड़ेगा, खत्म हो जाएगा इतना में। <laughs>
ये जो डंडे वाली बात इन्होंने कही, ये सच है? मतलब आप सच में एक डंडा रखते हो और मारते हो कि मतलब अगर कोई लड़की छेड़ता है या ऐसा कोई भी उल्टा पुल्टा काम करता है
हाँ सच में पुलिस का ही है वो। हाँ। नहीं, पढ़ाई लिखाई कुछ भी गलती करेंगे तो पिटाएँगे वो यहाँ पे। जब ऑन कैमरा जैसा भी रहे कुछ भी पिटाना तो उनको फिक्स है।
कैमरे पे?
<laughs> एक तो कोई मतलब विधायक जी थे, उनके लड़का को पीट दिए तो चला है दल बल लेके अपना वहाँ पे। उसने घर पे नहीं बताया था कि सर ने पीटा है, बस बोल दिया कोचिंग में पीटा है। बाद में पता चला हम पीटे हैं तो उसके पिताजी मेरे सामने और पीटे।
बहुत सही।
सर आपका सबसे बड़ा डर क्या है? आप दोनों का।
फौजी को डरे नहीं लगता है। बाकी अब सर से पूछिए।
आज के सेशन से पहले कोई डर नहीं था, लेकिन अब मुझे इनकी डंडे वाली कहानियाँ सुन करके डर लग रहा है कि कहीं मैंने गलती से कुछ बोल दिया और इन्होंने कहीं पीछे कुछ रखा हुआ है और यहीं आकर के अगर इन्होंने मेरी पिटाई कर दी तो बहुत बुरा हो जाएगा।
अरे ऐसा नहीं है।
तो इसलिए हमको थोड़ा डर लग रहा है।
ओह my God!
आपकी डेली कितने घंटे क्लासेस होती हैं?
छह सात घंटे।
अभी भी खुद ही करते हो आप जो भी क्लासेस करते हो?
हाँ हमारे स्टाफ परेशान रहते हैं। हम डेढ़ दो बजे सोते हैं, सुबह छह बजे उठ जाते हैं, परेशान रहते हैं।
यार इतना क्यों करते हो, है ना?
जल्दी।
तो क्योंकि उनको भी साथ साथ लगना पड़ता है ना।
कह, कह भी तो कुछ नहीं सकते, उनको साथ साथ लगना पड़ता। हम जग गए हैं तो कोई सोया थोड़ी रहेगा, परेशान रहते, दिन में सोते ही नहीं है बेचारा, कहीं कहीं जाके सोते रहता है। तो हम सीट बांध दिए कि भाई तुम इस समय सो जाना, तुम इधर सो जाना।
आपकी शादी हो गई या नहीं हुई अभी?
मेरी खुशहाली देख के आप आइडिया लगा सकते हैं।
First of all I would like to say sir thank you so much to you and to your team कि आपने मुझे यहाँ आने का मौका दिया। एंड सर अब तक मैंने आपको सिर्फ फ़ोन या लैपटॉप में ही देखा है दोनों को, आज फर्स्ट टाइम लाइव देख रही हूँ तो बहुत अच्छा लग रहा है। तो मेरा क्वेश्चन ये है सर आपसे, जब हम लाइफ में कोई डिसीज़न लेते हैं कि हमें ये पर्टिकुलर चीज़ करनी है, और क्योंकि हम डिसीज़न लेते हैं तो हमारी आदत है कि पहले हम चार लोगों से पूछते हैं कि तू बता तेरी क्या राय है, तू बता तेरी क्या राय है। तो उनमें से अगर कोई हमें कह देता है कि ये बेकार डिसीज़न है मत कर, तो हमारा माइंड कहीं ना कहीं डाइवर्ट होने लगता है और उसकी वजह से हम अपना डिसीज़न चेंज कर देते हैं। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि कैसे हम अपने डिसीज़न पे स्टिक रहे, कैसे हम जो दूसरे के ओपिनियन है उनको अफेक्ट ना होने दें अपने ऊपर।
दूसरे से सलाह लेने से पहले एक बार खुद उस पर research कर लेना चाहिए, ताकि आप सामने वाला क्या सलाह दे रहा है आपको समझ में आना चाहिए। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कई बार ऐसे होते हैं कि दूसरे वाले को एक्सपीरियंस होता है, तो अगर आपको पहले से आइडिया है उसके बारे में, आप बेहतरीन ढंग से research किए हैं कि क्या इसमें प्लस पॉइंट है क्या निगेटिव है, उसके बाद आप किसी से सलाह लेने जाइए। ये नहीं कि मन में आया सीधे हाँ बताओ गड़बड़ा जाएगा तो वहाँ पे पहले आपको आर एन डी करना पड़ता है, समझ में आया कि नहीं? और जिंदगी हो या गाड़ी, जीतेगा वही जो टाइम पे गियर चेंज कर रहा है। तो डिसीजन चेंज करना बहुत ज्यादा गलत नहीं है।
ए यार, बड़ी जल्दी ख़त्म हो गई, मतलब <sighs> मुझे और आगे देखना था, बट कोई बात नहीं, हैव पेशेंस। अभी कहा ना <laughs> हैव पेशेंस, ओके। मतलब हम लोग आगे भी देखेंगे ये वीडियो और पूरी वीडियो देखेंगे, बट जो भी यहाँ पर बातें करी गई लाइफ में कितनी ज़्यादा रेलेवेंट है, कभी सोचा है? कभी छोटी छोटी बातें, बहुत ही छोटी छोटी बातें, लाइक आपने देखा होगा प्राइवेट स्कूल्स में अगर कोई टीचर किसी बच्चे को उसकी गलती के लिए अगर डरा भी देता है, मतलब थोड़ा सा डराता है या धमकाता है, या मान लो एक थोड़ा सा थप्पड़ ही मार दिया, छोटा सा थप्पड़ मार दिया, बच्चा अपने घर पे रो रो के इतना बताएगा कि हाँ, इतना बड़ा पहाड़ खड़ा कर देगा कि मुझे तो टीचर ने मारा, मेरी तो छोटी सी गलती थी, ऐसा वैसा, ठीक है। और पेरेंट्स पहुंच जाते हैं स्कूल, ठीक है, स्कूल पहुंच जाते हैं उस टीचर को स्कॉल्ड करने के लिए, उस टीचर को डांट फटकार लगाने के लिए, उस टीचर को, यहाँ तक कि कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं जिन्हें अपने पैसे का बहुत बहुत ज़्यादा घमंड होता है और वो कहते हैं कि नहीं भैया ये टी, ये टीचर स्कूल में नहीं रहना चाहिए, मतलब उनकी पहुँच पकड़ थोड़ी ज़्यादा अच्छी होती है, है ना। ज़्यादातर ये, ये मतलब इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं या बहुत ज़्यादा अमीर हैं, नेता पेता, उन्हीं के बच्चों के साथ ज़्यादातर यही होता है कि हाँ भैया इस टीचर को स्कूल से निकालो, हमें नहीं चाहिए ये टीचर स्कूल में, हमारे बच्चे को हाथ कैसे लगाया। जो ये पेरेंट्स की सोच होती है ना, हमारे बच्चे को हाथ कैसे लगाया, आप भूल जाते हैं कि वो गुरु वो आपके बच्चे का फ्यूचर बनाएगा, ठीक है, वो आपके बच्चे का फ्यूचर बनाएगा। और आ, मतलब अगर आप आप ही उस चीज़ को बढ़ावा दे रहे हैं कि हाँ आपके बच्चे को कोई डांट नहीं सकता है उसकी खुद की गलती पर, अगर गलती है तो आपके बच्चे को अगर कोई डांट नहीं सकता है, तो ये बहुत ही बड़ी आपकी भूल है, बहुत बड़ी गलती है और इस चीज़ पर आपको आगे जाकर पछताना पड़ सकता है, है ना। लाइक अगर उसे ज़िंदगी में कभी डांट ही नहीं पड़ेगी, कभी उसको कोई समझाएगा ही नहीं कि हाँ क्या सही है, क्या गलत है, क्या तुम्हारी गलती है, क्या नहीं है, तो फिर वो आगे जाके खुद कैसे समझदार होगा। वो आज टीचर की बेइज्जती कर रहा है, कल आपकी करेगा। ये चीज़ नहीं समझते हैं पेरेंट्स, है ना। उनको बस चाहिए कि मेरा बेटा राजकुमार है, मेरी बेटी राजकुमारी है, वो वैसे ही रहे, है ना। लेकिन आपको शायद पता नहीं कि राजकुमार और राजकुमारियां भी शिक्षा लेते थे, ठीक है, शिक्षा लेते थे और बाकायदा गुरुकुल में शिक्षा लेते थे, जहां उन्हें बिल्कुल हर एक स्टूडेंट को एक समान रखा जाता था। हमारे इंडिया का कल्चर यही है, है ना। हमारे इंडिया का सही मायने में एंशिएंट कल्चर यही है कि गुरुकुल में रहते थे, वहाँ सभी स्टूडेंट को एक तरीके से ट्रीटमेंट दिया जाता था, ना कि किसी को स्पेशल। राजा का बेटा और एक गरीब ब्राह्मण का बेटा एक साथ रहते थे, एक ही वेश में, एक ही जगह रहते थे, एक ही जैसा खाना खाते थे, एक ही जैसा उनका ट्रीटमेंट होता था और एक ही जैसी शिक्षा वो ग्रहण करते थे। ये तो आजकल का कल्चर है कि बदल गया है हर चीज़, है ना। बट मतलब होना मेरे ख्याल से वही चाहिए था। और गुरु का दर्जा जैसे ये सिर्फ किताबों में रह गया कि गुरु का दर्जा माँ के बाद गुरु सबसे बड़ा होता है, है ना? या आ, कहा जाता है कहीं कहीं तो ये भी कहा जाता है माँ से ऊपर, माँ बाप से ऊपर गुरु होता है। तो वो इसीलिए होता है क्योंकि वही आपके बच्चे को सही गलत की अच्छी शिक्षा देता है। यहाँ यार बहुत ही मस्त एक वीडियो हमें देखने को मिली और काफ़ी अच्छी अच्छी बातें देखने को मिली, है ना? कि देखो गलत करने पर हमेशा डांट पड़ना ज़रूरी होता है। अच्छा, या ये डिसीजन मेकिंग का जो एक सर ने बताया ना कि हाँ चार लोग से पूछते हैं, लोग जित कहते नहीं है कि जितने सर होंगे, जितने मुंह होंगे, उतनी बातें होंगी, है ना? तो ये एक बात मेरे पापा की है <laughs> मतलब मेरे मेरे पापा की ऐसी एक सीख है जो शायद ज़िंदगी भर मेरे साथ रहेगी, है ना, कि सुनो सबकी बट करो अपने मन की, ठीक है। हमेशा अपने दिल की, अपने दिमाग की सुनो, जो तुम्हें सही लगता है वो तुम करो, क्योंकि कहीं ना कहीं जो उसके नतीजे होंगे, जो उसके रिजल्ट्स होंगे, वो तुम खुद देखोगे, वो खुद तुम भोगोगे, ठीक है। क्योंकि लोग तो आपको पचहत्तर तरह की राय देकर चले जाएंगे, बट उनके नतीजे वो नहीं झेलने वाले हैं, ठीक है, वो आप झेलने वाले हो। तो किसी दूसरे को बुरा भला कहने से अच्छा है आप अपने आप को कह लो। अगर आपका जो फैसला है वो सही है या गलत है, जो भी है, जैसा भी है, वो आपका कर्म होगा, ठीक। तो एक चीज़ ये मेरे साथ हमेशा रहेगी <laughs> ये ज़िंदगी भर, ये वाली सीख। सो गाइज I hope आप लोग को रिएक्शन पसंद आया होगा और इसका नेक्स्ट पार्ट ज़रूर आएगा, है जल्दी आएगा रिएक्शन का, <laughs> ठीक है। तो बने रहना, ओके। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।